उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा संचालित बाल्विकास एवं पुष्टाहार विभाग जिसके माध्यम से कोपोशड को दूर करने का लगतार प्रयास किया जा रहा है। बालविकास एवं पुष्टा हारविभाग के माध्यम से छे वर से कम उम्र के बच्चे को भी प्री स्कूल के तहत आगनबाड़ी केंद्रों पर फीजा जाता है और बच्चों को सिच्छा दी जाती है खबर गाज़पुर जिले से है जहां पर सो आगनबाड़ी केंद्रों को किट प्रदान किया गया जिसका वित्रन गाज़पुर जिला अधिकारी आरेका अखावरी और जिला कारिकरम अधिकारी देली पांडे मौझूद थे जहांपर उन्होंने आगनबाड़ी की करकर्तियों से पात किया और इसके तहत आगनबाड़ी केंद्रों पर खिलोने, अच्छर ग्यान, हिंदी एवां अंग्रीजी अक्छर, कलर, बंजल्स, वाइड बोर्ड, मारकर आधी की समागरी उपलब्द की जाती है जहांपर कारिकरम में दिली पांडे ने बताया कि लगातार आगनबाड़ी केंद्रों की मानिटरिंग होती है और कार चल रहे हैं इस कारिकरम में CDPO अरुण, तूबे, सायरापरवीन, समीर सिंग, बिरुमती और भी लोग मजूद थे आगे क्या बोली DM आरेका अख़वरी में दोनों वो है, कलर्स है, पजल्स है, उनके बाइट बोड है, मारकर है, सारी चीजे हैं जो यहां डिस्प्लेड है और यह सभी आइटम्स सौ केंदर पे जाएंगे, इसमें जो छोटे बच्चे हैं, तीन से छे वर्ष के, उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा होती है प्राइट प्राइट बाइट आप है, जो इसे ख़ाइट बूरा नहीं एटबाट पूरा अगना अगनगा विश्वन पूर् करन्दा क्या जाई है इसका यूज करना है मैं इसका सत्यापन करा रही है कि इंद पराना चाहिए इसको यहां बुलाओ तो यहां रिखा है आप सबके आगनवाडी के लिए सबान है बच्चों के लिए जो राजयपाल महोदया ने कि प्रेड़ना से हम लोगों ने जन सहयोग से सीजाव से कंपनियों से लेकर के भुखाया कराया है बच्चों के लिए खिलोने हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए फल वगयरा का शेप है इसमें अक्षर ज्यान के लिए अक्षर ज्यान के लिए एगिस बगयरा भी है पर यह नम्बर्स है एक दो तीन चार जोंगे हैं इनके बच्चों की घोड़े हैं यह पशो स्थु के यान के लिए पशोक हुँ है अकडिया है और कि वहां कि नियुक्त कर दो करके कि अधिया करें तक यह जा रहा है कि आपको दिया जा रहा है ताकि आप बढ़ियां से पढ़ा सकें अगणवाडी में भीज से पोशा हारबाटकर करके रिंचलना है कि वह बच्चों को बढाना भी है, जो आउस हमारे बच्च को हम पाराउने च्शतार के हुए कोई एख उच्छों के रहे ठीकम का ऑघ्जा पस अनुड exhibits करें और उसको पता करिए कि उसको जनकारी है कि और सबको अच्छे से रखें ताकि इसकी कोई इभिल करना